सर सोशल मीडिया पे शाहरुख खान की फिल्म पठान और सलमान खान की फिल्म टाइगर 3 को काफ़ी ज़्यादा कंपेयर किया जा रहा है, क्या कहना चाहेंगे इन लोगों?
जी हाँ, काफ़ी किया जा रहा है क्योंकि दोनों फिल्में स्पाई यूनिवर्स का हिस्सा है, हम सभी जानते हैं। हालांकि बीच में वॉर 2 वगैरह अगर आ रही होती तो फिर भी थोड़ा कंपैरिजन कम होता, लेकिन अगर आप देखें तो वॉर 2 जो है वो टाइगर 3 के भी बाद में ही आएगी। तो ऐसे में यही स्पाई यूनिवर्स की यही दो फिल्में हैं जो आ रही हैं। भले ही दोनों फिल्मों के बीच में गैप बढ़ गया है, अगर आप देखें तो कंपेरिजन आज से नहीं चल रहा है, महीनों से चल रहा है ये कंपेरिजन अगर आप देखें तो, है ना। जैसे क्लियर हुआ था कि शाहरुख खान पठान में कर रहा है रॉ एजेंट का कैरेक्टर, तभी से ये चीज़ें चल गई थी, क्योंकि अगर आप देखें तो रॉ एजेंट पहले से ही Salman khan करते रहे टाइगर के अंदर कैरेक्टर, है ना, टाइगर वाला कैरेक्टर टाइगर 3 के अंदर भी अब वो दिखेंगे। तो ऐसे में क्या था, फिल्म पहले पठान 25 जनवरी को लग रही थी, वो तो अपने तय टाइम पे ही आ भी रही है, ठीक है, लेकिन फिल्म लग रही थी ईद के ऊपर टाइगर 3। तो दोनों फिल्मों में सिर्फ 3 महीने का गैप था और 3 महीने के अंदर मतलब अगर आप देखें तो 25 जनवरी को लगी रही थी, यानी फरवरी का पूरा महीना, मार्च का पूरा महीना, अप्रैल के लास्ट वीक में लग रही थी ये फिल्म, है ना, टाइगर 3। यानी 3 महीने से भी कम का वक्त है, 3 महीने का ही मान लो आप, पूरा 3 महीने के गैप के अंदर अगली फिल्म आ रही, तो कंपेरिजन बहुत भयंकर तरीके से हो रहा था। लेकिन अब तो दोनों फिल्मों में गैप हो चुका है, पूरा साल एक लगभग एक साल का 10 महीने का गैप हो चुका है, लेकिन उसके बावजूद भी कंपैरिजन अभी भी सोशल मीडिया इन चीज़ों पे काफ़ी ज़्यादा चल रहा है। ऐसे में मैं समझता हूँ कि मज़ा आ जाने वाला है। मेरे नज़रिए से अगर मैं बात करूँ तो मैं बुरा बुरा किसी को नहीं बोलूँगा कि ये छोटा ये बड़ा, इसकी फिल्म ऐसा इसकी फिल्म वैसा, ये फिर फालतू की बात है। मैं समझता हूँ कलेक्शन के मामले में ज़रूर ऐसा होगा, इसका ज़्यादा होगा उसका कम होगा। मेरे हिसाब से मुझे ऐसा लगता है कि देखिए पठान बहुत अच्छा कलेक्शन करने वाली है, लेकिन टाइगर 3 उससे भी ज़्यादा अच्छा कलेक्शन करेगी। ये मेरा नज़रिया है, मैं मानता हूँ। हो सकता है आप कुछ और अलग सोचें या हो सकता है सच्चाई कुछ और निकले, आने वाले वक्त में हमें पता चल ही जाएगा। लेकिन मज़ा आ जाने वाला है, पठान के अंदर भी ज़बरदस्त एक्सपीरियंस देने वाली है फिल्म, बेहतरीन तरीके से मज़ा आएगा। सलमान खान का कैमियो ऑलरेडी है उसके अंदर, उसमें टाइगर 3 देखेंगे, टाइगर 3 में भी बॉक्स ऑफिस धमाका मचाएगा, मज़ा आ जाने वाला है। तो सलमान शाहरुख दोनों को पठान और फिर टाइगर 3 में देखने के लिए काफ़ी ज़्यादा एक्साइटेड।